एक महीला कॉस्टेबल अर्द नगन हालात में होती है कैप्चर्ज पुलिस के ही कैमरों में और वो वीडियो होता है वाइरल 6 जुलाई 2021 की ये बात है आप लोगोंने भी ये वीडियो देखा होगा जिसकी कहानी मैं आपके सामने लेकर आई है नमस्कार मैं महेक चौधरी नाव की सची घटना यहां पर वीगा नाम का एक जगे है जहां कि ये सची घटना है यहां पर एक पुलिस कॉंस्टेबल होती है महिला वो भी बहुत अच्छी से अपनी ड्यूटी करती है लेकिन कहते हैं लालत सब के मन में होता है और वो उसके साथ एक सीयो पुलिस अधि के गर्रेंड बोय फरेंड की तरह रहने लगते हैं और घर पर अपने पती और पति यहने की जो CEO सहाब हैं वो अपनी पत्नी को घास नहीं डालते थे और जो महिला कॉस्टेबल है वो अपने पत्नी को घास नहीं डालती है यह से जरा लगातार उनका चल रहा है अब CEO सहाब कहते हैं कि क्यों ना कुछ समय प्राइवेट बिताया जाए कहीं छुट्टी मनाई जाए तब ही वो महिला कहती है क्यों नहीं सर चलिए बताइए कपका प्लान है दोनों प्लान बनाते हैं और अब जो महिला है वो अपने घर पर कहती है कि मुझे ट्रेनिंग के लिए कहीं पर जाना है एक नए स्कीम डिपार्टमेंट में आई है जिसकी मुझे ट्रेनिंग लेनी है उसके लिए मुझे चार दिन के लिए जाना है वहां पर तुम्हारा फॉन नहीं मिलेगा जब भी टाइम लगेगा मैं तुम्हें ख कानपूर के होटल चले जाते हैं और अपनी पतनी से बात तक भी नहीं करते हैं और अपने फॉन को दोनों को स्विच आप कर लेते हैं जो फॉन उन्हें पुलिस की तरफ से मिला हुआ था पुलिस विभाग की तरफ से और जो फॉन उन्हें अपने घर का था दोनों को हैं रंगरालीय मनाते हैं रो सारा दिन खाते पीते घुमते पृटेए अब स्थी ऑप स्यों सभगो का फोन नहीं आता या कि आहिते आप कि मेरे पती घर पर नहीं आये हैं किरपा संकर जी उनका फोन भी नहीं लग रहा है नहीं उन्हें मुझे कुछ बताया है आखिर कार कुछ हुआ है क्या हुआ है क्या नहीं क्या आप मुझे बता सकते हैं ये बात जब पुलिस विभाग में पता चलती है तो वो भी परिशान हो जाते हैं जो पुलिस विभाग की तरप से नंबर है वो भी सुचोख है आखिर ऐसा क्या हुआ है कि सर फॉन का जबाब नहीं दे रहे हैं रिस्पॉंस नहीं कर रही हैं अब पुलिस भी और उनकी पतनी भी ढूणने में लग जाते हैं किरपा संकर जी को सीयो साहब को अब सीयो साहब को जब ढूणते हैं तो उनकी जो लास्ट लोकेशन आती है वो कानपुर के होटेल की आती है और अब पुलिस पहुँच जाती है पुलिस ने पहले से ही कैमरे ओन कर रखे थे क्योंकि उनको लग रहा था कि सियो साहब के साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ क्योंकि चार दिन से लोकेशन वही पर है और कोई भी वहां से रिस्पॉन्स नहीं है तो उन्होंने कैमरा ओन किये हुए थे और जब दर्वाजा खट खटाये जाता है तो अर्दनगन हालात में वो महिला जो पुलिस अधिकारी है वो दर्वाजा खोलती है और वो उन कैमरा में कैप्चर हो जाती है अंदर जब देखा जाता है तो जो सीयो साहब है कृपा संकर जी वो भी बहुत ही अलग हालात में बैड पर बैठे हुए है और ये सब को कैप्चर पुलिस करती है ये तो कैप्चर हो जाता है वाइरल हो जाता है लेकिन पुलिस दोनों को पकड़ कर ले जाती है उसकी पत्नी भी साथ में होती है वो भी देखकर हैरान थी क्योंकि सीयो का जो काम होता है वो लोगों को समझाना होता है लेकिन यहाँ पर तो CEO सहाभी कुछ ऐसा कर रही हैं कि उन्हें समझाएगा तो कौन अब पत्नी के भी दिमाग में बहुत सारे सवाल थे लेकिन वो ये भी समझती थी कि अगर मैंने कुछ यहाँ पर पूछा तो मेरे पती की ज मजते हैं सारा मंजर कैमरे में रिकॉर्ड हो चुका था अब इन चीजों का समय नहीं था पुलिस विभाग में डिसीजन लिया जाता है जो CEO सहाभ थे कर पसंकर उनको मामोली सा पुलिस कामस्टेवल बना दिया जाता है और जो वो महिला है उसे उसके घर भीजा जाता है उ तो वो घर पर चली जाती है कुछ दिनों के लिए उसे सस्वेंट कर दिया जाता है और अब उसके पती की नजरों में वो गिर चुकी लेकिन उसके साथ ऐसा वैसा कुछ नहीं किया जाता है कुछ दिन बाद वो अपनी उस जूटी पर आ जाती है यह सची कहानी हमारे सामने निकल कर आई आपको कैसा लगा इस कहानी को सुनकर कमिंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा क्या उस महिला अधिकारी को ऐसा करना चाहिए था हमारे हिसाब से मेरे पर्सनल ओपिनियन से नहीं करना चाहिए था क्योंकि महिलां को कंधे से कंधा मिलाने के लिए हमें उन्हें प के साथ भी गलत होता है उन्हें भी सक्की नजरों से देखा जाता है तो इसलिए ऐसा मैसेज नहीं देना चाहिए उन महिलाओं को जो बड़े-बड़े पदों पर हैं बड़ी-बड़ी अच्छी उन्होंने पोस्ट पाई हुई हैं कम से कम अपना नहीं तो अपने पद की मर् चाहिए क्योंकि जो भी लड़की चौब लगती है और आगे महनत करती है तो आज पड़ो उसके गाउं दिहात के लोग उनका उनका उधारन देते हैं अपनी बच्चीयों को और फिर जब ऐसी महिलाएं ऐसा उधारन सिद्ध करेंगी और ऐसे अपसर ऐसा उधारन सिद्ध करेंगे तो फिर क्या ही होगा समाज का आपको जो भी लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा बहुत जल्द फिराती हों ऐसी ही एक सची घटना के साथ तब तक के लिए जैन चया बारत